सेकिंड क्वेस्टिन जो हमारे पास आ रहा है सिमिलारिटी वेरी इंट्रस्टिंग वराइटी बहुत सारे लोग इसको एनलोजी के साथ जोडते हैं बड़ी यह डिफरेंट है इसमें आप देख सकते हैं कि मेरे पास दो फिगर्स बने हुए हैं और उन दो फिगर्स में कोई किसी लिंक है वो किसी तरीके से किसी पैटरन को फालो करके बनाए गाए हैं उसी लिहाद से उसी पैटरन को फालो करते हुए मुझे एक डागरम और चूज करना है जो इन में से कोई होगा इन पांच फिगर्स में से होगा तो मेरा question कुछ इस प्रकार है In the following question, a related pair of figures is followed by five numbered pair of figures Select the figure that has a relationship similar to that in the original pair Means हमें इन में से कोई एक चुनना है जो इस जैसा है देखने में सारे ये इस जैसे ही लगते हैं क्योंकि सभी में एक एक पोर्शन को शेड किया गया है तो देखने से लगता है ये पांचों और इन दो में कोई भी फरक नहीं रहा होगा बट आंसर तो एक ही सही है तो तो दाट मींस वी आफ टो पिक दी बेस्ट आंसर यहां पे लिखा भी गया है दी बेस्ट आंसर बहुत बार विजूल रिजनिंग में ऐसा होगा कि आपको दो आप्शन सही लगेंगी बट उन दो मेंसे बेस्ट जो होगी उसको आप टिक करेंगा और वही आपका आंसर बनेगा चलिए तेखते हैं कि इन मेंसे कौन सा आंसर बनता है पहले उसके लिए ज़रूरी है कि हम इन दो डाइगराम में समझे कि खासियत क्या है ये दोनो डाइगराम जो हैं वो स्मिट्रिकल है स्मिट्रिकल मीज इनको बराबर के चार हिस्सों में बाटा गया है तो जो तीसर डाइगराम भी बनेगा वो भी बराबर के हिस्सों में डिवाइड होना जरूरी है और वो भी चार क्योंकि इसके भी चार टुकड़े हैं इसके भी चार टुकड़े हैं तो अब जो नेक्स्ट डाग्राम आएगा उसमें भी हमारे पास चार टुकड़े होना जरूरी है डाग्रम्स में मेरे पास यहाँ पे चार टुकड़े हैं यहाँ पे भी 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 हैं पर जैसे मैंने भी कहा कि मेरे पहले दो डाग्रम्स में जो टुकड़े हैं चारो के चारो वो एक जैसे हैं that is symmetrical है जो कि यहाँ पे नहीं है यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ एक टुकड़ा छोटा है दूसरा उससे बड़ा तीसरा उससे भी बड़ा चौथा उससे भी बड़ा है तो यह मेरा अंसर नहीं होगा तो पहली option मेरा अंसर नहीं हो सकती इसी तरीके से अगर मैं देखूं तो fourth option and third option are bogus इसमें भी चारो टुकड़े एक जैसे नहीं है उपर वाले और यह वाला टुकड़ा छोटे हैं यह दोनों बड़े हैं यहाँ पे भी यह दोनों टुकड़े छोटे हैं और यह दोनों टुकड़े बड़े हैं तो हम देख पा रहे हैं कि इन पाँच option में से तीन option तो इसी लिए बेकार हो गए क्योंकि जो टुकड़े हैं जो चार टुकड़े किये गए हैं वो symmetrical नहीं है तो हमें obviously इनको take नहीं करना अब बचते हैं हमारे पास option number two and option number five option number two बड़े अराम से चार टुकड़े बनाए गए हैं बट इसमें भी वही दिक्कत आ गई that is इसके भी चार टुकड़े same नहीं हैं यह दो टुकड़े छोटे हैं और यह दो टुकड़े भी बड़े हैं यानि कि एक ही logic लगा के मैंने चार options को eliminate कर दिया तो मेरे पास कौन सी option भी बचती है that is option number five and the rule applied over here is again I am repeating हमने देखा चार टुकड़े में डिवाइड किया गया और वो चारो टुकड़े एक जैसे हैं that is the similarity वो similarity मुझे सिरफ इसमें नजर आई सिरफ इसमें चार टुकड़ों में डिवाइड किया गया जो टुकड़े बराबर हैं बाकी किसी में नहीं किया गया तो obviously हम किसी और option को tick नहीं करेंगे